दोस्तों अगर आप एक CSC VLE हैं, Common Service Center संचालक हैं, तो आप सभी के लिए CSC के माद्यम से DGP को लेकर एक बड़ी अपडेट निकल के आ चुकी है, जो कि आज की इस वीडियो में बताने वाला हूँ, अगर आप सभी CSC के माद्यम से APS की सर्विस में काम करते हैं, DGP के माद् को बड़ोदा का कैस वीडियो करना चाते हैं, DGP के माद्यम से, तो अगर आप CSC VLE हैं, Common Service Center संचालक हैं, तो वीडियो को कम्प्लीट वाच कीजिएगा, साथी चैनल पर पहली बार आए हैं, तो चैनल को सब्सक्राइब करने के साथ साथ नोटिफिकेशन वेल आकन को आन क कर लिजिएगा, ताकि आप हमारी वीडियो सबसे पहले देख पाएं, तो चैनल यह शुरू करते हैं, जैसा कि आप सभी यहां पर देख पाएंगे, CSC DGP के माद्यम से, इस प्रिकार से एक नोटिच जो है CSC DGP ग्रूप में डाला गया था, जो कि मैसेज को मैंने अपने टेलिग्राम चैनल पे डालती है, आप लोग हमारे टेलिग्राम चैनल पे आ सकते हैं, टेलिग्राम का लिंक आप को वीडियो की डिस्क्रिप्शन बॉक्स मील जाएगा, वहां पे किलिक कर के आप लोग इसको जॉइन कर लिजाएगा, जहांपर आपको सोशननी कस्तिमर का लेंदेन होता है, IRIS से other APS से कभी कभी कारी करता है, BOI से केवल एक ही लेंदेन होगा महीनी में एक टर्मिनल से, चार की लिमिट है अलग-अलग टर्मिनल से, यानि कि Bank of India जो है, वह एक टर्मिनल यानि की एक ID से एक बार ही जो है एक महिनी में लें दिन होगा उसकी चार की लिमिट है अलग अलग टर्मिनल से एक DGP से करिए दूसरा DGP लाइट से कर लिजिए इस परिकार से आपको करना पड़ेगा अगर वह बैंक ओफ इंडिया का कॉस्टमर है ठीक है साथ बताया गया है नोट, बैलेंस इंक्वारी से परहेज करना यानि कि आपको बैलेंस इंक्वारी नहीं करना है उससे आप परहेज करिए साथ बताया गया है कि CBI bank का of us transaction ही होगा कहने का अभी प्राय या है कि जो भी खाता जंदन के तहत खुले है उन्हीं का होगा except main branch को छोड़ कर ठीक है बंधन bank की भी निकासी भी समस्या है यानि कि जो बंधन bank है उसका भी निकासी में समस्या है साथी साथ बताया गया है कि SBI और PNB यानि की SBI bank, State bank of India और PNB यानि की Punjab national bank and most of bank mobile number not updated उनकी APS निकासी में समस्या आएगी इसलिए सभी customer का mobile number update होना चाहिए यानि कि अगर अब किसी SBI customer का या PNB customer का आप APS की माद्दिम से cash निकासी करेंगे तो ऐसे में को समस्या होगा सामना करना पड़ सकता है तो ऐसे में customer के खाते में उसका mobile update होना जरूरी है ठीक है साथी साथ बताया गया कि union bank का भी अब एक दिन में maximum 5000 ही निकासी होगा यनि कि union bank के customer का एक दिन में only 5000 रूपे तक ही निकासी कर पाएंगे साथी साथ बताया गया कि और bank की server या EYDI या NPCI या हमारी server में भी समस्या अगर है तो हमारी lending में समस्या आती है लेकिन उसे से परेशान होना नहीं है आपकी समस्या का समाधान होगा कुछ bank EPS की निकासी पर चार्ज भी लेती है डिजी पे mobile application में काफी अच्छा चलता है compare to Windows अगर हम बात करें Windows डिजी पे की तो थोड़ा सा कम काम करता है अभी next version डिजी पे की आने वाली है उसमें और भी improvement और नई डिजी पी मिलेगी सभी वेली बंदों को बताया गया है दोनों application से CSC वेली निकासी करें प्रति दिन और अधिक सदिक कमिशन प्राप्त करें साथ ही अभी 10 प्रसंड का extra कमिशन भी प्राप्त करें ठीक है यानि कि जितनी भी CSC वेली थे उन सभी के लिए वीडियो काफी ज़्यदा महत्तपूर था अगर आपने इस वीडियो को देख लिया है पूरा तो और भी VLE तक शेयर किजी या आप किसी भी गुरूप में जुड़े हैं तो इस वीडियो को सभी गुरूप में शेयर किजी ताकि और भी जो VLE बंदु भाई है उन सभी को इस सभी चीजों के बारे में अधिक सदिक जनकाई प्राप्त कर सके और अभी तक आपने हमारे चैनल को जॉइन नहीं किया है ठीक है जॉइन कर लिजिएगा सब्सक्राइब कर लिजिएगा और टेलीगाम चैनल को जरूर जॉइन करें आपको यह पर लेटेश्ट इंफ्रमेशन मिलता है टेलीगाम चैनल का लिंक आपको वीडियो की की आती है चले मिलते हैं आपको नए वीडियो में किसी और नए संदेश के साथ तब तक के लिए नमस्कार